तो चलिए देखते हैं उसके important questions क्या-क्या है और इसे पहले हम आपको बता दें कि अगर chemistry की पेपर की बात करेंगे तो थोड़ार सा उसका जो लेवल था यानि टाफ लेवल तो इसको moderate हम बोल सकते हैं बट लेकिन कुछ question जो थे वो थोड़ा tough लेवल के थे ठीक है और हम बात करें कि अगर उसका क्या पूरे question model paper से आया थे तो generally देखिए पिछले बार भी यही हुआ था कि maximum question model paper से उसमें से नहीं पूछा गया था बोल सकते हैं 50% 50% आपको महां से model question से आया हुआ था 50% नहीं आया हुआ था तो जो 50% नहीं आया हुए थे वो जो tough लेवल के question थे ठीक है वो tough लेवल के जो question बना दिया था तो इसलिए maximum student यह comment कर रहे थे कि बहुत अच्छा नहीं किया तो क्या model paper से पढ़ना चाहिए या नहीं पढ़ना चाहिए तो मैं सभी आप सभी लोगों को यह बता दू कि देखिए physics और chemistry यह दो paper ऐसे हैं कि इन दो paper में से कोई एक paper थोड़ा सा बोल सकते हैं tough हर साल करने की process करता है तो इस बार फिर से chemistry का ही paper फिर से उस प्रकार का उस level का बनाए गया था जिससे की काफी बच्चे को उतने एच्छे से नहीं बना paper जितना अच्छा बाकी paper गया है तो रही बात biology का तो biology basic आपको model paper से ही पढ़ना है क्योंकि यहां से biology के questions आते हैं अगर maths के जो बच बिल्कुल नहीं लीजिए अब पूरा focus last paper है आपका पूरा focus आप इस last paper में आप करिए ठीक है बिल्कुल भी tension नहीं लीजिए और जो भी थोड़ा बहुत अगर आगे पीछे number हो सकता है तो आप बिल्कुल यह जो biology बचा हुआ है इसमें आप पूरा effort डाल दीजे यहनी 100% आप इसमें दीजे ठीक है तो चलिए देखते है important questions तो एक number वाली जो प्रस्ष्ण है यहाँ पास first है आप देख सकते हैं कि GFT यानि GIFT का पूरा नाम बताना है ठीक है तो जिसका पूरा नाम क्या होगा जाइगोट और जाइगोट इंट्रा फॉलन और ट्रांसफर ठीक है फॉलोपेंट ट्रांसफर तो यह इसका पूरा नाम हो गया next दूसरा अगर दिया हुआ है कि और अगला प्रेशन देखें नीशेशन को परिभासित कीजें तो नीशेशन वशा रही रहे है जिसमें नर्व माधा यूगमक सनलेट होकर दुईगिनित यूगमज यानि जाइगाट बनाते हैं निसेचन कहलाती है अगला प्रशन है प्रित्वी के फेफडे के रूप में जाना जाता है प्रित्वी के फेफडे के रूप में किसे जाना जाता है तो याद रखी का अमेज वर्षा वनों का ठीक है अमेजन वर्षा वनों को कि अगर प्रित्वी के फेफड़े को रिप में जाना जाता है अगला प्रसन देखिए यूगमस क्या है यानि जाइगाट वाट इस जाइगाट परागन के पश्चात पराग कणों का अंकुरन होता है जिसके फ़ल्सोरूप नर यूगमक परागनालिका की सहाइधा से मादा यूगमक तक पहुंचता है और बिजानु के अंदर भ्रून को में सलनाइत होते हैं और सलनाइत होने के पश्चाति बनी रचना ही यूगमस यानि जाइकाट कहलाता है तो यह important questions है इन सभी questions को आप अच्छे से complete करिए और जो डाइग्राम वाले जो जितने भी questions है उसको आप बिल्कुल अच्छे से बनाइए और प्रैक्टिस कर लिजे और अब बिल्कुल भी यह model पर से आप question करिए और साथी previous year के questions बहुत अच्छे से लगा लिजे आप 2022 के और 21-22 यह तीन वर्सों के questions आप बहुत अच्छे से और इसका पीडिया भी मैं आपको टेलीग्राम में भेज दूंगा इसके अलावा अगर आप ब्यसी नर्सिंग करना चाहते हैं ब्यसी नर्सिंग तो उसका मैं बता दूँ आपको फॉर्म आ चुका है यह फिर आप पीटी पैट एग्रिकल्चर उसका फॉर्म फिल करना चा ओके तो यह सबी फॉर्म को आप अप्लाई करने के लिए जो डेट है वो आ चुकी है तो आप असानी से आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं और उसके बारे में और अधिक जानगारी जाहिए तो आपको वाट्साप ग्रूप से जॉइन हो जाहिए वहां आमने मैसेज कर र नेक्स्ट देखिए यहां पास प्रात्मिक उत्पाधक्ता और दितेक उत्पाधक्ता में अंतर बोला गया है प्रामरी जो प्रोड़क्टिविटी और सेकेंडरी प्रोड़क्टिविटी में डिफॉरेंस है अगला प्रश्न देखिए वायू प्रेदूसर्ण के कारण को इस परस्ट करके लिखना है आपको फिर ग्लोबल वार्मिंग का ग्लोबल वार्मिंग से बचने के क्या उपाय है उसे आपको यहां बताना है फिर है यहां पास मानो इंसुलीन के उत्पाद में अनुवांसिक इंजिनियरिंग के योगदान का वर्णन करना है यासे डाइग्राम सहीद आप बना सकते हैं यहां पास फिर निसेचन किसे कहते है अन्तवरिज अबरित वीजी पाधे में दू निसेचन यानि उसका अच्छी तरह सहीद आपको वर्णन करना है ओके तो यह डाइग्राम के थूँ पीडियाप आपको इसका वाट्सप ग्रोप में मिल जागा इस वीडियो के डिस्क्राइब में वाट्सप ग्रोप का लिंक दिया हुआ है वहाँ आप जॉइन हो जाएएगा या फिर टेलिग्राम चैनल पर भी इसका हम पीडियाप सेंट करने देगे तो वहाँ भी आपको मिल जाएगा नेक्स्ट अगला question देखी कि पच्चियों में लिंग निधारन का questions है पच्चियों में लिंग निधारन के प्रेक्रिया को रेखा चित्रों दौरा आपको इसपश्ट करना है next है किसान दलहन फसलों का क्यों उप्यों करते हैं ठीक है तो इसका answer आप यहाँ से देख सकते हैं यह पुरा इसका answer यहाँ तक मिल जाएगा आपको और इसी में अथवा प्रश्ण भी है कि किस भोजन आहार में लैक्टिक एसिड वेक्टिरिया मिलते हैं और इनमें कुछ लाप्रद उप्योगों का वर्णन करना है यह उम भीजानु का क्रिसी में क्या उप्योगिता है यह बताना आ आपको को कि के स्ट्रेंट्स यदि आप चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा साथी बेल आइकन का बटन प्रेस कर लिजेगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आज की वीडियो में इतना ही ओके गुड़ लग थैंक्यू